लोकसभा चुनाव में एनडीए के शानदार प्रदर्शन के बाद अब बारी है केंद्र में सरकार बनाने को लेकर समीकरण साधने की। ऐसा इसलिए भी क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को इस आम चुनाव में 240 सीटें मिली है, यानी वो पूर्ण बहुमत के आंकड़े से 32 सीटें पीछे है। ऐसे में अगर उसे अब सत्ता में वापसी करनी है तो एनडीए के घटक दल टीडीपी और जेडीयू जैसे पर निर्भर रहना होगा। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार बीजेपी अपने तमाम घटक दलों से संपर्क साधना शुरू कर चुकी है। इसी क्रम से टीडीपी प्रमुख चंद्रबाबू नायडू से भी संपर्क साधा गया है। खबर आ रही है कि चंद्रबाबू नायडू ने बीजेपी को समर्थन देने के लिए अपनी पार्टी से लोकसभा अध्यक्ष और अपने हर एक तीन सांसद पर एक मंत्री पद की मांग कर सकते हैं। सूत्रों से जो जानकारी निकल कर आ रही है, उसके मुताबिक चंद्रबाबू नायडू की पार्टी ने इस आम चुनाव में कुल 16 लोकसभा सीटें जीती है। ऐसे में नायडू जिस तरह से अपने तीन सांसदों पर एक मंत्री पद की मांग कर रहे हैं, अगर वो हो गया तो नई सरकार में उनके कुल पाँच केंद्रीय मंत्री हो सकते हैं। साथ ही चंद्रबाबू नायडू ने अपने पार्टी के लिए लोकसभा अध्यक्ष का पद भी देने की मांग की है। हालाँकि इन तमाम खबरों को लेकर अभी तक आधिकारिक तौर पर टीडीपी या बीजेपी की तरफ से कोई बयान नहीं आया।